मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम लोग फिर से चलिए। अब पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था देखिए। औ की मात्रा समझ में आया था ना कि अ पे दो मात्रा होती तो क्या हो जाता बेटा? औ की मात्रा ना। तो उसी से रिलेटेड पूरा औ पढ़, औ की मात्रा पढ़े थे कैसे लगाते हैं? इसको आपको दो बार लिखने के लिए दिया गया था। फिर देखिए उसी से रिलेटेड हम लोगों ने वो इसका लेसन पढ़ा गौरी की मौसी, और इसमें जो औ की मात्रा है उसको हम लोगों ने क्या किया था? हेडलाइन किया था, इसको आप लोग लिख लेंगे। समझ में आया? अब आगे चलते हैं, इसको रीड कर लिए होंगे। हमने होमवर्क दिया था ना इसको रीड करने के लिए, फिर क्या होमवर्क है इसको आप लोग जितना, जितने पे अंडरलाइन की है मैम, उसको आप लोग एक जगह पूरा ऐसे लिख लेंगे। ठीक है बेटा? अब चलते हैं इसी से रिलेटेड पोयम है। पोयम में क्या है देखिए, रविवार है मौज उड़ाओ, पहले गरम पकौड़े खाओ, फिर हो जाओ सब तैयार, नौका पर होकर सवार, पार नदी के जाना है, मौसी को लेकर आना है। अब इसमें देखिए कहाँ कहाँ हम लोगों ने औ की मात्रा का उपयोग किया है। रविवार है, मौज, म पे कौन सी मात्रा है? औ की। उड़ाओ, उड़ाओ में अ पे है क्या ओ, औ की मात्रा? नहीं, ये क्या है? ओ की मात्रा है। यही आप लोग कंफ्यूज नहीं करेंगे और इसी से मात्रा आप लोग सीख जाएंगे। अगर कोई आपको बोले उड़ाओ तो उस पर दो मात्रा लगाएंगे क्या? नहीं, आ पे एक मात्रा लगेगी। और म पे मौज बोले हैं तो म पे औ की मात्रा लगेगी। पहले गरम पकौड़े खाओ, तो क पे कौन सी मात्रा लगी है? औ की। ठीक है बेटा, क पे औ की मात्रा, खाओ पे नहीं। फिर हो जाओ, यहाँ पे भी ओ है, इसको कंफ्यूज नहीं करेंगे, या औ नहीं है, ठीक है, इसीलिए हम बता रहे हैं इसको अलग से कि फिर हो जाओ। अगर कोई भी आपको बोल रहा है जाओ लिखो, खाओ लिखो, तो कौन सी मात्रा लगाएंगे? ओ की, औ की नहीं। सब तैयार, नौका, नौका जब बोला जाए तब कौन सी मात्रा लगेगी? औ की। नौका पर होकर सवार, पार नदी के जाना है। और मौसी का तो पहले ही बताया था जब लेसन रीड कर रहे थे ना, मौसी, मौ पे कौन सी मात्रा है? औ की। मौसी को लेकर आना है। आपका होमवर्क क्या है? वो जो हार्डवर्ड दिए हैं लेसन का उसको लिखना, और इसमें जो जो औ की मात्रा है वो भी उसी के साथ लिख लेंगे। ठीक है बेटा, उसी के नीचे। और ये पोएम पूरा अच्छे से रीड करना है, लर्न करेंगे और इसको भी राइट करेंगे। ठीक, वो हार्ड वर्ड लिखेंगे क्योंकि कल संडे है, फिर आप लोगों को कल होमवर्क आता नहीं है, तो इसीलिए आज होमवर्क थोड़ा ज़्यादा है। तो क्या है आपका ये पूरा हार्ड वर्ड पोएम का प्लस लेसन का जो दिया गया है, अंडरलाइन जितना वर्ड किया गया है उसको लिखेंगे अच्छे से। और उसके बाद ये पोएम आप सबको लर्न हो जानी चाहिए पूरा अच्छे से, और इसको कॉपी में सी डब्ल्यू में लिख लेंगे। ठीक बेटा, ओके बाय।